हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने IQ9 Pro Android वाइलफोन में आप जो डू नोट डिश्टब सेटिंग को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं यानि कि ओन कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये डू डिश्टब सेटिंग जो इनेबल ह जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप ये वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में सैटिंग पेज आपको ओपन करना है ठीक है सैटिंग पेज को ओपन कर लीजिए सैटिंग पेज में आपको नीचे आना है या आपको आपको इस साउन्ड के पीमाइब काू आपको सेलेक्ट करना है अब अपको सेलेक्ट करना है तो आपको सेलेक्ट económ क्योंसे में अपको सेलेक्ट करना है आपकर तो आब residents के मता अ 아니라 तो जब भी आपके मुवाईल फोन पर अगर मालीजे कोई other person आपको call करेगा तो उसके मुवाईल फोन में ringtone की आवाज सुनाई देगी लेकिन आपके मुवाईल फोन की screen के ओपर वो incoming call शो नहीं होगा नहीं आपके मुवाईल फोन से कोई ringtone की आवाज आएगी ठीक है और इ तो जब आप इस setting को off कर देंगे तो अगर किसी person ने आपको call किया होगा तो उसका notification आपके इस notification पैनल में आपको मिल जाएगा ठीक है या फिर आपके phone app में मिल जाएगा उसका miss call का notification तो इस setting इस तरह की से काम करती है आपके mobile phone में यहाँ पर इस तरह की से यूज कर सकते है अब यहाँ पर जो ही do not disturb setting को ढूणने का मैं आपको एक shortcut तरीका बताता हूँ इसके लिए आपको करना है क्या है आपको setting page open करना है phone का setting page में आपको सबसे उपर यह search icon select करना है और यहाँ पर आपको सबसे उपर यह search bar में type करना है do not disturb तो आपको नीचे की side option show हो जागा do not disturb क इसे आपको select करना है यह वाला option जिसके नीचे do not disturb को यह वाला नीचे लिखा होगा setting sound and vibration इसे select करना है तो क्या होगा आपको मुबाइल फोन आपको directly setting page में लेकर आजागा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है setting को ढूंडने का आपके mobile phone में हुआ है